बच्चों, आज हम कक्षा छः की पूरक पुस्तक बाल राम कथा का चौथा अध्याय, राम का वन गमन, इसका आगे का भाग पढ़ेंगे। और शुरू में हम लोगों ने इसमें पढ़ा था कि कोप भवन में हुई घटना की जानकारी किसी को नहीं थी और राजा दशरथ कैकेयी को मनाने में लगे थे, लेकिन वो अपनी बात से बिल्कुल भी नहीं हटी और वो जिद की थी कि राम का राज्याभिषेक न हो, भरत का हो। लेकिन राजा दशरथ उनको बहुत समझाए, फिर भी वो नहीं मानी। और उस अयोध्या में हर व्यक्ति राम के राज्याभिषेक की शुभ घड़ी के इंतज़ार में था। और महामंत्री सुमंत्र भी जो है वो कुछ सहज नहीं थे। उन्होंने शाम से राजा दशरथ को देखा नहीं था और राज्याभिषेक की शुभ घड़ी निकट आ रही थी, सारी तैयारियाँ हो चुकी थीं, केवल महाराज का आना शेष था। और सुमंत्र तत्काल राजभवन पहुँचे और जब वो कैकेयी के महल की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए कैकेयी के कमरे के पास गए तो वहाँ उन्होंने कोप भवन के पास राजा दशरथ को दीनहीन अवस्था में लेटा हुआ पाया। और रानी कैकेयी ने कहा कि राजा दशरथ राम से मिलना चाहते हैं और वो उन्हीं से बात करेंगे और पूरी प्रजा जो है राम के राज्याभिषेक को देखना चाहती थी। और मैं सुमंत्र ने, महामंत्री सुमंत्र ने राम को बुलाने के लिए भेजा। राम को राजा दशरथ के पास ले आए और वहाँ पर कैकेयी के महल से निकलकर जब राजा महाराज दशरथ के वचनों को, उन्होंने जो दो वचन रानी कैकेयी को दिए थे, उन वचनों के बारे में कैकेयी ने राम को बताया, क्योंकि राजा दशरथ इस स्थिति में नहीं थे कि वो अपने मुँह से ये बात कह सकें। और राम शांत और सधी हुए व्यवहार में उनके चेहरे पे कोई भी क्रोध या निराशा या दुख का भाव नहीं था। वो सीधे अपने माता कैकेयी अपनी माता के पास गए, वहाँ से निकलकर कैकेयी के पास से, और वहाँ पर जाकर अपनी माता को राम वन गमन का वन में जाने का निर्णय सुनाया। और कौशल्या का मन था कि राम भले ही चौदह वर्ष राज न करें, लेकिन वो कम से कम राजमहल में रहें, वन में न जाएँ। और इसीलिए वो ये चाहती थी कि उनका पुत्र यहीं पर रहे और वन में न जाए, भले ही राम का राज्याभिषेक हो भरत का राज्याभिषेक हो। तो इस तरह से हम लोग ने इतना पढ़ा था। अब आगे का अनुच्छेद हम लोग पढ़ेंगे। कौशल्या ने स्वयं को संभाला। संभाला मतलब अपने आप को अपने व्यवहार में अपने दुख को प्रकट नहीं किया और हिम्मत से काम लिया। उठी और राम को गले लगा लिया। वे राम के साथ वन जाना चाहती थीं। राम ने मना कर दिया, कहा कि वृद्ध पिता को आपके सहारे की अधिक आवश्यकता है। राजा दशरथ वृद्ध हो चुके थे और इसलिए वो अकेले नहीं रह सकते थे, उनको, उनकी देखभाल करने वाला कोई होना चाहिए था। इसलिए राम ने मना कर दिया अपनी माता को साथ में चलने के लिए। कौशल्या ने राम को विदा करते हुए कहा, जाओ पुत्र, दसों दिशाएँ तुम्हारे लिए मंगलकारी हों, मैं तुम्हारे लौटने तक जीवित रहूँगी। यहाँ पर एक शब्द आया है, विदा। विदा शब्द जो है, इसका अर्थ होता है किसी को भेजना। तो रानी कौशल्या अपने पुत्र राम को उनके वरदान के अनुसार चौदह वर्ष के वनवास के लिए भेज रही थी, इसीलिए यहाँ पर विदा कर रही थी। भेजना मतलब यहाँ पे विदा करने का अर्थ है भेजना। और वो कहती हैं कि जाओ पुत्र, सभी तरफ तुम्हारा मंगल कार्य हो और तुम सबकी भलाई करो और सभी दिशाओं में तुम्हारा यश फैले, और मैं भी तब तक जीवित रहूँ जब तक कि तुम अपना ये वनवास पूरा करके वापस यहाँ पर न आ जाओ। और कौशल्या जो है, एक माँ के लिए अपने पुत्र को अपने से अलग करना, और वो भी इस तरह से चौदह वर्ष के लिए, और ऐसी जगह राम को जाके ये चौदह वर्ष बिताना था जो कि एक माँ के लिए बहुत ही दुखदाई था। लेकिन माता ने अपने पुत्र के लिए अपने आप को बहुत साहसी और मजबूत बनाया और अपने आप को संभालते हुए उन्होंने राम को ये आशीर्वाद दिया कि सभी दिशाओं में तुम्हारा मंगल गान हो, तुम्हारे कार्यों से तुम्हारा यश चारों तरफ फैले।
तो इस तरह से आशीर्वाद देते हुए और पुनः अपने पुत्र को देखने की इच्छा बताते हुए वो राम से कहती हैं कि मैं तब तक जीवित रहना चाहूँगी जब तक कि तुम वापस न लौट लौट आओ और मैं तुम्हें सही सलामत न देख लूँ। तो इस तरह से कौशल्या ने आशीर्वाद देते हुए राम को विदा किया। कौशल्या भवन से निकलकर राम सीता के पास गए। सारा हाल बताया, विदा मांगी माता पिता की आयु का उल्लेख किया, उनकी सेवा करने का आग्रह किया। कहा, प्रिय, तुम निराश मत होना, चौदह वर्ष के बाद हम फिर मिलेंगे। अब राम जो है वो सीता को इस बारे में नहीं पता था, इसलिए वो कौशल्या भवन से निकलकर अपनी पत्नी सीता के पास गए और उनसे आग्रह किया कि वो हमारे माता पिता की जब तक हम चौदह वर्ष वन में रहें तब तक वो हमारे माता पिता की सेवा करें, उनका ख्याल रखें और उनके उन्होंने ये भी बताया कि उनके माता पिता वृद्ध हो चल, हो चले हैं और उन्हें बहुत ही ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो सीता को उन्होंने समझाया कि वो उनका पूरी तरह से ध्यान रखें और ये भी उन्हें आश्वासन दिया कि मैं चौदह वर्ष बाद फिर लौट कर आऊँगा और इसलिए तुम निराश मत होना। और आग्रह करने का मतलब होता है निवेदन करना। तो यहाँ पे एक शब्द आया है आग्रह। तो आग्रह का अर्थ होता है निवेदन करना। अब आगे राम के वन गमन का समाचार तब तक सीता के पास नहीं पहुँचा था। राम को देखकर कुछ आशंका हुई, अनिष्ट की। तो जब राम, सीता का समाचार तब तक राम के राम के वन जाने का समाचार सीता को नहीं मिला था, इसलिए वह राम को देखकर कुछ आशंकित हुई। अनिष्ट की यानी कि कुछ अशुभ का। यहाँ पर एक शब्द आया है, अनिष्ट अर्थात अशुभ। और राम ने विदा मांगी तो सीता व्याकुल हो गई, क्रोधित भी हुई और निर्णय पर प्रतिवाद किया।
राम नहीं माने तो सीता ने उनके साथ जंगल जाने का प्रस्ताव रखा। सीता ने कहा, मेरे पिता का आदेश है कि मैं छाया की तरह हमेशा आपके साथ रहूँ। अंततः राम को उनकी बात माननी पड़ी। तभी लक्ष्मण भी वहाँ आ गए, वह भी साथ जाने को तैयार थे। राम ने उन्हें इसकी स्वीकृति दे दी, शीघ्र तैयारी करने को कहा। अब सीता के लिए ये बहुत कठिन था कि वो राम की पत्नी थी और उनके साथ वो चौदह वर्ष तक उनसे दूर रहना, पति धर्म को वो कैसे निभाती। इसलिए वो आग्रह करती हैं कि वो भी राम के साथ जंगल जाएँ। यहाँ पर एक शब्द आया है व्याकुल, और व्याकुल का अर्थ होता है परेशान। और इस पर वो जो है ये सुनकर बहुत क्रोधित भी हुई, उन्हें क्रोध भी बहुत आया और उन्होंने इस पर प्रतिवाद भी किया। प्रतिवाद का अर्थ होता है, प्रतिवाद का अर्थ होता है कि प्रत्युत्तर देना, जो उन्होंने सुना है उसका जवाब देना। और उन्होंने कुछ न सुनते हुए खुद भी चौदह वर्ष के लिए वनवास के लिए जाने का प्रस्ताव रखा। उन्होंने कहा कि मैं भी आपके साथ चलूँगी और उन्होंने अपने पिता के द्वारा दिए गए आदेश को भी बताया कि उन, उन्होंने कहा था कि मैं छाया की तरह आपके साथ रहूँ। और अंततः, यहाँ पर एक शब्द है अंततः, और इसका अर्थ होता है आखिर में, अंत में। तो अंततः यानी आखिरकार राम को उनकी बात माननी पड़ी और तभी लक्ष्मण भी वहाँ आ गए। वह भी साथ जाने के लिए तैयार हो गए थे और राम ने इसके लिए भी, राम इसके लिए भी मान गए थे और उन्होंने कहा कि जल्दी ही चलने की तैयारी किया जाए। तो यहाँ पे एक शब्द आया है स्वीकृति, और स्वीकृति का अर्थ होता है अनुमति देना। अनुमति देना तो उन्होंने राम और लक्ष्मण और सीता को भी साथ में जाने की अनुमति दे दी।
अब आगे क्या होता है कि राम चाहते थे कि सीता वन न जाएँ, अयोध्या में रहें। वे इसकी अनुमति दे चुके थे, पहले ही वो कह चुके थे। फिर भी उन्होंने एक और प्रयास किया। बोले, सीते, वन का जीवन बहुत कठिन है। न रहने का ठीक स्थान, न भोजन का ठिकाना, कठिनाइयाँ कदम कदम पर। तुम महलों में पली हो, ऐसा जीवन कैसे जी सकोगी? सीता ने उत्तर नहीं दिया, मुस्कुरा दी। उन्हें पता था कि राम अपने दिए वचन से पलट नहीं सकते। अब राम ने एक बार तो सीता को अनुमति दे दी थी, लेकिन वो चाहते थे कि सीता वन में न जाए, क्योंकि वन का जीवन जो है वो सीता के लिए बहुत कठिन होगा। सीता महलों में रहने वाली थी तो इसलिए उनको कष्ट भरे जीवन का अनुभव नहीं था। और राम को इस बात का पूरी तरह से एहसास था कि आगे का वन का जीवन कठिन होगा और इसलिए वह चाहते थे कि सीता न जाए और वहाँ पे न तो रहने की कोई व्यवस्था होगी, न भोजन का कोई इंतज़ाम होगा और जो भी कठिनाइयाँ हैं वो कदम कदम पर हर पल जो है वो कठिनाई आ सकती है। और वो उनको समझाते हैं कि तुम महलों में तुमने अपना जीवन बिताया है तो इस तरह का जीवन तुम्हारे लिए कठिन होगा। और उन्होंने और सीता भी इसका उत्तर नहीं देती हैं और केवल मुस्कुरा देती हैं क्योंकि वह जानती हैं कि राम ने जो वचन हमें दिया है वो उसे निभाएँगे। तो इस तरह से राम ने सीता को साथ में चलने की अनुमति दी और सीता ने साथ में चलने का आग्रह किया। राम वन जा रहे हैं, यह समाचार पूरे नगर में फैल चुका था। नगरवासी दशरथ और कैकेयी को धिक्कार रहे थे। पूरे वन अयोध्या में राम के चौदह वर्ष के वनवास क्या की बात जो है फैल चुकी थी और इसलिए नगरवासी दशरथ और कैकेयी को बहुत बुरा भला कह रहे थे। कुछ देर पहले तक जहाँ उत्सव की तैयारियाँ थीं, वहाँ उदासी ने घर कर लिया। सड़कें गीली थीं लोगों के आंसुओं से। सबकी इच्छा थी सबकी इच्छा थी कि राम सीता वन न जाएँ। वे उन्हें रोकना चाहते थे, पर बेबस थे। तो राजा दशरथ और कैकेयी के इस निर्णय से पूरी प्रजा दुखी थी और वो नहीं चाहती थी कि राम वनवास जाएँ, क्योंकि वो उनके राज्याभिषेक का इंतज़ार कर रहे थे। और जहाँ पर कुछ समय पहले उत्सव का माहौल था, सब तरफ़ तैयारियाँ चल रही थीं और वो दृश्य जो है वो लोगों के आंसुओं से, आंसुओं में बदल जाती है, वो खुशी जो है उनके आंसुओं में बदल जाती है। और यहाँ पे वर्णन है, सड़कें गीली थीं। लोग इतने उदास थे, इतना रो रहे थे राम के, राम से बिछड़ने के वजह से, और उनके रोने से पूरी सड़कें गीली हो गई थीं। लेकिन वह मजबूर थे, उनका इस निर्णय पर कोई वश नहीं था। वो कुछ भी करके राम को नहीं रोक पाते, क्योंकि रघुकुल की रीत है कि जो वचन दिया है वो उसे अपने प्राण देकर भी निभाएँगे। तो इसलिए प्रजा भी चाह कर कुछ नहीं कर पा रही थी और प्रजा नहीं चाहती थी कि राम और सीता बन जाएँ। राम, सीता और लक्ष्मण जंगल जाने से पहले पिता का आशीर्वाद लेने गए। महाराज दशरथ दर्द से कराह रहे थे। तीनों रानियाँ वहीं थीं, मंत्री आसपास थे। मंत्रीगण रानी कैकेयी को अब भी समझा रहे थे। क्षुब्ध थे, पर तर्क का साथ नहीं छोड़ना चाहते थे। ज्ञान, दर्शन, नीति, रीति, परंपरा सबका हवाला दिया, लेकिन कैकेयी अड़ी रही। अब पिता का आशीर्वाद लेने के लिए जब राम, सीता और लक्ष्मण पहुँचे तो राजा दशरथ दर्द से कराह रहे थे, अर्थात दर्द से उनके मुँह से आवाज़ निकल रही थी और वो बहुत दुखी थे। तीनों रानियाँ भी वहीं थे और सभी मंत्री भी वहीं पर थे। अभी भी सारे मंत्रीगण भी वो अंतिम अवसर नहीं खोना चाहते थे। वे चाहते थे कि अभी भी मौका है, अगर रानी कैकेयी समझ जाए तो शायद ये निर्णय बदल जाए। लेकिन वे कुछ भी नहीं कर पा रहे थे क्योंकि रानी अब भी जो है वो समझने को तैयार नहीं थी। और उन्होंने बहुत तरह से रानी को समझाने की कोशिश की। ज्ञान ज्ञान के बारे में दर्शन, उन्होंने नीति रीति कि बड़ा बेटा ही, नीति तो यही कहती है कि सबसे बड़ा पुत्र ही राज सिंहासन पर बैठता है, उसी का राज्याभिषेक होता है और बड़े पुत्र से ही राज्य चलता है। लेकिन इन सब के बारे में बोलकर भी कैकेयी के ऊपर इसका कोई प्रभाव नहीं हुआ और वह अपनी बात पर अड़ी रही। राम ने कक्ष में प्रवेश किया तो दशरथ में जीवन का संचार हुआ। वे उठकर बैठ गए। उन्होंने कहा, पुत्र, मेरी मति मारी गई है, मैं वचनबद्ध हूँ, ऐसा निर्णय करने के लिए विवश हूँ, पर तुम्हारे ऊपर कोई बंधन नहीं है। मुझे बंदी बना लो और राज संभालो। यह राज सिंहासन तुम्हारा है, केवल तुम्हारा। तो राम जब राजा दशरथ के कमरे में प्रवेश करते हैं तो उनके अंदर एक नई शक्ति का संचार होना, मतलब लगा उनके अंदर कि एक आ, हमारे शरीर के अंदर बहुत बड़ी शक्ति आ गई है। उनका जीवन जो है वो जाग उठा, क्योंकि इससे पहले वो बहुत ही निराश, दुखी और कमज़ोर बीमार की तरह पड़े हुए थे। और जब राम को देखा तो उनके अंदर शक्ति आ गई और वे उठकर बैठ गए। उन्होंने कहा कि हे पुत्र, मैं वचनबद्ध हूँ। मैंने कैकेयी को वचन दिया था दो वरदान मांगने का, और मैं अब इससे मुकर नहीं सकता, मुझे ये करना ही है। लेकिन पुत्र, तुम तो स्वतंत्र हो, तुम मुझे बंदी बना लो, यानी कि मुझे कैद कर लो। बंदी का अर्थ है यहाँ पर कैद करना। तो ये शब्द जो है राजा दशरथ बोलते हैं कि तुम मुझे कैद करके रख लो और इस राज सिंहासन पर राज करो, क्योंकि तुम तो किसी वचन से नहीं बंधे हो, तुम स्वतंत्र हो, तुम ऐसा निर्णय ले सकते हो। लेकिन किसी भी तरह से तुम रुक जाओ। तो राम को इस तरह से राजा दशरथ कहते हैं कि मेरी बुद्धि मारी गई थी कि मैंने ऐसा किया। तो इस तरह से वो चाहते थे कि राम ही राजा बने, किसी भी तरह से राज सिंहासन पर राम का राज हो।
तो उन्होंने राम को इस बात के लिए मनाने की कोशिश की। पिता के वचनों ने, अब हम लोग अगला अनुच्छेद पढ़ेंगे। पिता के वचनों ने राम को झकझोर दिया। वे दुखी हो गए। झकझोर देना, यहाँ पे एक शब्द आया है, झकझोर देना, यानी कि बुरी तरह से अपने आप को, उनके मन को व्याकुल कर देना। और वे दुखी हो गए, पर उन्होंने नीति का साथ नहीं छोड़ा। आंतरिक पीड़ा आपको ऐसा करने पर विवश कर रही है। मुझे राज्य का लोभ नहीं है। मैं ऐसा नहीं कर सकता। आप हमें आशीर्वाद देकर विदा करें। विदाई का दुख सहन करना कठिन है, इसे और न बढ़ाएँ। अब पिता के वचनों ने जो है वो राम को और अधिक व्याकुल कर दिया और वो ऐसा कहने पर विवश हो गए कि ये उनके अंदर की पीड़ा को कोई नहीं समझ सकता। और वो राम कहते हैं कि मुझे इस राज्य का कोई लालच नहीं है। लोभ का अर्थ है लालच, और मैं ऐसा नहीं कर सकता। आप जो है वो आशीर्वाद दीजिए जिससे कि मैं चौदह वर्ष का वनवास जो है आप लोग के आशीर्वाद से अच्छे से बिता सकूँ। और आपसे बिछड़ना बहुत ही कठिन है और इस विदाई के दुख को मैं और ज़्यादा सहन नहीं कर पाऊँगा, इसलिए ये समय जितनी जल्दी बीत जाए अच्छा है और मुझे आशीर्वाद दीजिए कि मैं जाने के लिए तैयार हो जाऊँ और जा सकूँ। इसी बीच इसी बीच रानी कैकेयी ने राम, लक्ष्मण और सीता को वल्कल वस्त्र दिए। अब रानी कैकेयी ने राम, लक्ष्मण और सीता के लिए वल्कल वस्त्र मंगाए थे। वल्कल वस्त्र कहते हैं गेरुए वस्त्र जो ऋषि लोग पहनते हैं, गुरु माता लोग पहनती हैं, तो ऐसे वल्कल वस्त्र दिए। राम ने राजसी वस्त्र उतार दिए, तपस्वियों के वस्त्र पहने। सीता को तपस्विनी के वेश में देखना सबसे अधिक दुखदाई था।
महर्षि वशिष्ठ अब तक शांत थे, उन्हें क्रोध आ गया। उन्होंने कहा, सीता वन जाएगी तो सब अयोध्यावासी उसके साथ जाएँगे। भरत सुनी अयोध्या पर राज करेंगे। यहाँ कोई नहीं होगा, पशु पक्षी भी नहीं। तो इस तरह से रानी कैकेयी ने राम लक्ष्मण और सीता के लिए गेरवे वस्त्र वलकल वस्त्र मंगा कर दिए और राम ने अपने राजकुमार का वेशभूषा, राजसी वस्त्र जिसको कहते हैं, ऐसी वेशभूषा को उतार दिया और साधारण तपस्वियों वाला वस्त्र उन्होंने पहना। और ये सब देखना जो है वो बहुत ही दुखदाई था लोगों के लिए। और महर्षि वशिष्ठ भी बहुत शांत थे, वे कुछ भी नहीं कह रहे थे, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर सीता वन में जाती हैं तो सभी अयोध्या वासी भी उनके साथ जाएँगे और यहाँ पर कोई भी नहीं रहेगा। भरत अकेले ही यहाँ पे सुनसान अयोध्या पर राज्य करेंगे। सुनी मतलब जहाँ कोई भी ना हो और यहाँ कोई नहीं होगा, केवल पशु पक्षी होंगे, पशु पक्षी भी नहीं रहेंगे। तो इस तरह से सोनी अयोध्या में राज करने का अवसर भरत को मिलेगा। एक बार फिर राम ने सबसे अनुमति मांगी। आगे आगे राम, उनके पीछे सीता, उनके पीछे लक्ष्मण। महल के ठीक बाहर मंत्री सुमंत्र रथ लेकर खड़े थे। रथ पर चढ़कर राम ने कहा, महामंत्री, रथ तेज चलाएँ। नगरवासी रथ के पीछे दौड़े। राजा दशरथ और माता कौशल्या भी पीछे पीछे गए। सब रो रहे थे, सबकी आँखों में आँसू थे। पुरुष, महिलाएँ पुरुष, महिलाएँ और बूढ़े, जवान, ये सब जो है वो और बच्चे, ये सब उनके पीछे पीछे आ रहे थे। मीलों तक नंगे पाँव दौड़ते रहे। राम यह दृश्य देखकर विचलित हो गए, भावुक भी। उनसे यह देखा नहीं जा रहा था। उन्होंने सुमंत्र से रथ को और गति से हाँकने को कहा ताकि लोग हार जाएँ, थक कर पीछे छूट जाएँ, घर लौट जाएँ।
अब जब सभी अयोध्यावासी ये कहने लगे कि अगर राम और सीता ये लोग जा रहे हैं तो हम सब साथ में चलेंगे, यहाँ अयोध्या में कोई भी प्राणी नहीं रहेगा। और इस तरह से राम जब निकले तो उनके रथ के पीछे पीछे सभी चलना शुरू किए और राम ने कहा कि इस रथ को, महामंत्री इस रथ को और तेज चलाएँ। और रथ के पीछे सभी पुरुष, महिलाएँ, बूढ़े, जवान, बच्चे सब चल रहे थे, पीछे पीछे आ रहे थे और सब रो रहे थे। और कहने, राम ने देखा कि इस तरह से दुखी लोग उनके पीछे पीछे आ रहे हैं तो उन्होंने महामंत्री से कहा कि रथ को, रथ की गति और तेज करें। रथ को गति मतलब उसकी स्पीड, उसको और तेज़ी से चलाएँ। लेकिन उनसे, राम से ये दृश्य देखा नहीं जा रहा था और वो कहने लगे कि अगर तेज गति से रथ चलेगा तो ये अयोध्यावासी थक जाएँगे, हार जाएँगे और पीछे छूट जाएँगे, फिर उन्हें इधर आने की आवश्यकता नहीं होगी। तो वो ये चाहते थे कि नगरवासी नगर में ही रहें। राजा दशरथ लगातार रथ की दिशा में नजरें गड़ाए रहे, खड़े रहे जब तक रथ आँखों से ओझल नहीं हो गया। रथ दिखना बंद हुआ तो वे धरती पर गिर पड़े। रथ दिन भर दौड़ता रहा। वन अभी दूर था। तमसा नदी के तट तक पहुँचते पहुँचते शाम हो गई। वनवासियों ने रात वहीं बिताई। अगली सुबह वे दक्षिण दिशा की ओर चले। हरे भरे खेतों के बीच से गोमती नदी पार कर राम, सीता और लक्ष्मण सई नदी के तट पर पहुँचे। महाराज दशरथ के राज्य की सीमा वहीं समाप्त होती थी। राम ने मुड़कर अपनी जन्मभूमि को देखा, उसे प्रणाम किया, कहा, हे जननी, अब चौदह वर्ष बाद ही तुम्हारे दर्शन कर सकूँगा। तो यहाँ पर एक शब्द आया है ओझल। ओझल का अर्थ होता है कि दिखाई न दे। तो इस तरह से जब सारे प्रजावासी और तब तक देखते रहे जब तक कि वे आँखों से नहीं दिखाई देने लगे। जब कोई चीज़ दूर हो जाती है तो वो धीरे धीरे हमारी दृष्टि से दिखाई नहीं देती है। तो इस तरह से जब रथ दिखना बंद हो गया तो सभी वहाँ पर धरती पर गिर पड़े, क्योंकि वो बहुत देर से रथ के पीछे पीछे जा रहे थे और वो उनका मन उदास था, वो बहुत दुखी थे, रो रहे थे। और जैसे ही रथ का देखना बंद हो जाता है तो उन्हें ऐसा लगता है कि राम अब चले गए हैं हम लोग को छोड़कर। और राम भी तमसा नदी के पास जब पहुँचे तो शाम हो चुकी थी और वनवासियों ने, वन अभी बहुत दूर था इसलिए वनवासियों ने रात वहीं बिताई। अगली सुबह वे दक्षिण दिशा की ओर चले और वहाँ के खेत हरे भरे थे। गोमती नदी पार करके राम सीता लक्ष्मण सई नदी के तट पर पहुँचे थे और महाराज दशरथ के राज्य की सीमा वहीं से समाप्त हो जाती है। तब राम ने अपनी जन्मभूमि को देखा और उसे प्रणाम किया और कहा कि अब मैं चौदह वर्ष बाद ही इस जन्मभूमि का दर्शन कर पाऊँगा। तो इस तरह से राम जो है अयोध्या छोड़कर चले गए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग यहाँ तक पढ़े और इसका अगला भाग और उस पर आधारित कुछ प्रश्न हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। बच्चों, धन्यवाद आप सबको।